मैं Omprakash Singh आचार्य, डॉक्टर देवेंद्र पाल, सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज की ओर से एक वीडियो सूर के पद, जो कक्षा दस के लिए है, पढ़ाने के लिए आपके सामने उपस्थित हूँ। अब इसमें सूर के पद में गोपियों और उद्धव जी के आपस का संवाद इस पाठ में दिया गया है, वो यहाँ मैं आपको समझाऊंगा इस पाठ के माध्यम से। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरि लंगे, अंधे को सब कुछ दर्शाई। बहिरो सुने गूंग पुन बोले, रंक चले सिर छत्र धराई। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदोती पाई। सूरदास जी कहते हैं, ऐसे करुणामयी भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों की मैं वंदना करता हूँ, जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति, पंगु माने लंगड़ा, गिरी माने पहाड़, लंगे माने लांग सकता है, लंगड़ा व्यक्ति भी पहाड़ को पार कर सकता है। अंधे को सब कुछ दर्शाई, अंधे व्यक्ति को सब कुछ दिखाई देने लगता है। बहिरो सुने, बहरा व्यक्ति सुन सकता है, गूंगा व्यक्ति बोल सकता है। रंक माने कहते हैं गरीब को, तो गरीब से गरीब व्यक्ति भी सिर पर छत्र धारण कर सके, चल सकता है। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंद होती पाई। सूरदास जी कहते हैं, ऐसे करुणामय भगवान श्री कृष्ण की मैं बार बार वंदना करता हूँ। अब अगला पद है, अविगत गति कछु कहत न आवे, जो गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे। यानी अविगत गति कुछ कहत ना आवे, भगवान के बारे में कुछ नहीं जाना जा सकता। जिस प्रकार से गूंगा व्यक्ति जो मीठा फल खाता है, उस फल का जो आनंद होता है उसके हृदय को होता है, उसके आनंद को वह प्रकट नहीं कर पाता है और अपने मन में संतोष धारण करता है। मन वाणी से जो दृश्य हैं, अगोचर हैं, जो जानता है वो उसको पहचान लेगा। ये भगवान का ना कोई रूप रंग आकार है, ना कोई रहने का स्थान हम पता कर सकते हैं। इस तरह से ईश्वर को साकार कुछ मानते हैं, कुछ निराकार मानते हैं। सब विधि अगम विचारई ताते, सूर सगुन पद गावे। सब सब प्रकार से विचार करके सूरदास जी भगवान श्री कृष्ण के बारे में विनय के पद गाते हैं। अब यहाँ पर श्री कृष्ण के बचपन का वर्णन सूरदास जी ने अपने काव्य के माध्यम से किया है। किलकत कान घुटरुवन आवत, किलकारी मारते हुए घोंटों के बल श्री कृष्ण जी नंद बाबा के आंगन में घूमते फिर रहे हैं। मन में कनक नंद के आंगन बिंब पकड़िए धावत, यानी जो नंद बाबा का भवन है वो सोने का बना हुआ है आंगन, और अपनी परछाई को पकड़ने के लिए श्री कृष्ण जी घोंटों के बल उस आंगन में दौड़ रहे हैं। कबो निरख हरि आप छाए को करसो पकड़न चाहत। कभी भगवान श्री कृष्ण अपनी छवि को निहारते हैं, देखते हैं और फिर उस छवि को देख करके उसको पकड़ने के लिए दौड़ते हैं। किल किलक हसत राजत द्वय दतिया पुन पुन तई अवगागत। जब वे किलकारी मारकर हंसते हैं तो उनके दो दांत चमक जाते हैं, तो ऐसा मालूम पड़ता है जैसे काले बादलों के बीच में बिजली कौंध गई हो। कनक भूमि पर करपक छाया ये उपमा एक राजत, यानी उस स्वर्ण भूमि पर भगवान श्री कृष्ण की जो छाया पड़ रही है, तो यहाँ पर पृथ्वी की उपमा किस प्रकार से दी गई है? कर कर प्रतिपद प्रतिमन वसुधा कमल बैठ के साजत, यानी भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल के समान है, तो हर पग रखते समय जब वो पृथ्वी है तो उनके पैरों के नीचे कमल पुष्प रख दे, रख देती है। तो यहाँ पर जो वसुंधरा है, धरती है, वह भी श्री कृष्ण का एक तरह से श्रृंगार कर रही है। बाल दशा सुख निरख जसोदा पुन पुन नंद बुलावत। जो बाल दशा यानी बचपन की दशा है श्री कृष्ण जी की, उसको देख करके यशोदा माता बार बार नंद बाबा को बुलाती हैं और कहती हैं, देखो अपने लड़ेते की करतूतों को देखो क्या कर रहा है तुम्हारा लड़ेता। अचरा तरले ढाक सूर के प्रभु को दूध पियावत। इसके बाद में माता यशोदा कन्हैया को, कृष्ण को गोद में लेकर के और अपने आंचल को पल्लू से ढक करके और श्री कृष्ण जी को दूध पियाने लगती हैं। अब अगला पद देखेंगे। मैं अपनी सब गाय चरे हूँ। जब श्री कृष्ण जी थोड़ा बड़े हो जाते हैं तो माता यशोदा से कहने लगते हैं, हे माँ, मैं अपनी सब गाय चराने जाऊंगा। प्रात होत बल के संग जय हूँ, तेरे कहे ना रहे हूँ। प्रातःकाल होते ही बल माने बलराम बलदाऊ भैया के संग जय हूँ माने जाऊंगा, तेरे कहे ना रहे हूँ, तेरे कहने से अब मैं इस घर में नहीं रहूँगा। ग्वाल बाल गायन के भीतर ने कहू डर नहीं लागत। ग्वाल वालों और गायों के बीच में रह करके मुझे अब बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, क्योंकि अब मैं बड़ा हो गया हूँ। आज न सोवो नंद दुहाई, रैनी रहूंगो जागत। रैन माने रात। तो श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे माँ, मैं नंद बाबा की कसम खाकर कहता हूँ कि वे मैं पूरी रात आज जागता रहूँगा, कहीं मैं सो जाऊँ और बलदाऊ भैया गायों को लेकर चले जाएं, इसलिए मैं पूरी रात आज सोऊंगा नहीं। और ग्वाल सब गाय चरे हैं, मैं घर बैठो रहे हूँ। और ग्वाल बाल तो सब गाय चराते हैं और मैं यहाँ घर में अकेला रहता हूँ। सूर श्याम तुम सोई रहो अब प्रात जान में दे हूँ। तो माता यशोदा कहती हैं, मेरे लाडले कन्हैया तुम आप सो जाओ, जब प्रातःकाल होगा तो मैं तुमको जगा दूंगी और तुम्हारे भाई के साथ में गाय चराने के लिए मैं भेज दूंगी। अगला पद है, मैया होना चरे हो गाई, सिगरे ग्वाल घिरावत मोसो, मेरे पाए पिराई। अब एक दिन, उस दिन नंद बाबा के पुत्र बलराम जो थे उनके साथ श्री कृष्ण जी चले गए गाय चराने के लिए। तो जब नया बालक कोई ग्वाल वालों में पड़ जाता है तो उससे चारों तरफ से जानवरों को हकवाया जाता है और घिरवाया जाता है। तो एक दिन में श्री कृष्ण जी बहुत थक गए, तो अपनी माता यशोदा से कह रहे हैं, हे माँ, मैं अब गाय चराने नहीं जाऊंगा। सिगरे ग्वाल घिरावत मोसो, मेरे पाए पिराई। सारे ग्वाल वालों ने आज मुझसे चारों तरफ से गायों को घिरवाया, मेरे पैर में बिवाइयाँ फट गई हैं। यदि तुम मेरी बात को सत्य नहीं मानती हो तो इस बात को तुम बलदाऊ भैया से पूछ सकती हो, मैं उनकी कसम खा करके भी कह सकता हूँ। यह सुन माई जसोदा ग्वालन गारी देत रसाई। ये सुन करके माता यशोदा ग्वाल वालों को गाली देने लगती हैं और कहने लगती हैं, मैं पठवत अपने लड़का को आवे मन बहराई। अरे मैं तो अपने पुत्र को मन बहलाने के लिए भेजती हूँ। सूर श्याम मेरो अति बालक माता रसाई। सूरदास जी कहते हैं, माता यशोदा कहती हैं कि जो मेरे बालक को परेशान करेगा उसको मेरी बला लग जाएगी, अर्थात मेरे पुत्र को कोई परेशान नहीं करे। अब थोड़ा श्री कृष्ण जी और बड़े हो जाते हैं और उनके हाथ में बांसुरी आ जाती है, तो सखियां आपस में कह रही हैं, एक सखी दूसरी सखी से कह रही है, हे सखी इस मुरली को चुरा लो, श्री कृष्ण की मुरली को चुरा लो। सखीरी मुरली लीजे चोरी, जिन गोपाल की ने अपने बस प्रीत सवन की तोरी। छिनिक घर भीतर निशिवासर धरत न कबहूँ छोरी। कबहूँ कर कबहूँ अधरन कट कबहूँ खोसत जोरी। ना जाने कछु मेल मोहनी राखे अंग अंग भोरी। सूरदास प्रभु को मन सजनी बंदो राग की डोरी। हे सखी इस मुरली को चुरा लो, जिन गोपाल की ने अपने बस, जिस मुरली ने श्री कृष्ण को, गोपाल माने श्री कृष्ण को अपने बस में कर लिया है, प्रीति सवन की तोरी, और सबसे प्रेम करना छोड़ दिया है। छिन एक घर भीतर निस्वासर, चाहे घर में हो या बाहर हो, सुबह हो या शाम हो, धरत कबहू छोरी, कभी भी मुरली को कहीं रखते नहीं है, अपने साथ रखते हैं। कबहू कर, कभी अपने हाथ में रखते हैं, कर माने हाथ, कबहू अधरन, कभी होठों पर लगा रख लेते हैं, कटी कबहू खोसत जोरी, कभी कमर में खोस लेते हैं, यानी उर्स लेते हैं। ना जानो कछु मेल मोहनी राखे अंग अंग भोरी। ना जाने इस मुरली ने कौन सा जादू कर दिया है श्री कृष्ण जी पर, जो हर समय उनके साथ मुरली रहती है, उसको छोड़ते नहीं। सूरदास प्रभु को मन सजनी वधो राग की डोरी। ऐसा लगता है इस मुरली ने श्री कृष्ण के ऊपर अपना अधिकार जमा लिया है। अगला पद है, ऊदो मोई ब्रज बिसरत नाही, वृंदावन गोकुल बने उपवन सगन कुंज की छाई। प्रात समय माता जसमत अर नंद देख सुख पावत। माखन रोटी दयो सजायो अतीत साथ खवावत। गोपी ग्वाल बाल संग खेलत सब दिन हसत ऋषा रात। सूरदास धन धन ब्रजवासी जिन सोहित जदुतात। उदो मोई ब्रज बिसरत नाई। तो सूरदास जी कहते हैं, श्री कृष्ण जी अपने परम मित्र उद्धव जी से कहते हैं, हे उद्धव, मुझसे ब्रज की बातें भुलाई नहीं जाती। वे वृंदावन, गोकुल, वन और उपवन यानी बगीचा, सगन कुंज की छाई, वे पेड़ों के झुरमुट, प्रात समय माता जसमत और नंद देख सुख पावत। प्रातःकाल उठ करके माता यशोदा और नंद बाबा को देखकर मेरा मन प्रसन्न हो जाता था। माखन रोटी दयो सजायो अतिथि साथ खबावत। माखन रोटी दही सजा करके माता रख तैयार कर लेती थी और फिर अपने पास बैठा करके मुझे खिलाती थी बड़े प्रेम के साथ में। गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, मैं गोपी गोपियों ग्वाल बालों के संग खेलता फिरता था। सब दिन हसत सिरात, पूरे दिन ऐसा ही हंसते खेलते निकल जाता था। सूरदास धन धन ब्रजवासी, सूरदास जी कहते हैं ये ब्रज के लोग बड़े धन्य हैं जिन्हें जदुतात माने श्री कृष्ण, जिन्हें श्री कृष्ण का साथ मिला, ऐसे ब्रज के लोग धन्य हैं। अब अगला पद है, ऊधो मन ना भये दस बीस, एक हो तो सो गयो श्याम संग को अपराधे इंद्री शिथिल भई केशव बिन, जो देही बिन शीस। आशा लाग रहत तन श्वासा, जीवही कोट बरीस। ऊदो मन ना भये दस बीस। और तुम तो सका श्याम सुंदर के, सकल जोग के ईस। सूर हमारे नंद नंदन बिन और नहीं जगदीश। गोपियाँ उद्धव जी से कह रही हैं, हे उद्धव, हमारे कोई दस बीस मन तो थे नहीं, एक मन था, एक हुतो सो गयो श्याम संग, एक मन था, वो भी श्री कृष्ण के साथ चला गया जब श्री कृष्ण मथुरा के लिए गए थे। अब हमारे, हमने उन्हीं को भगवान मान लिया है। इंद्रियें शिथिल भई केशव बिन, केशव माने श्री कृष्ण, हमारी इंद्रियाँ शिथिल हो गई हैं, अर्थात उन्होंने काम करना बंद कर दिया है। बिन जो देही बिन शीश, जैसे धड़ से शीश को अलग कर दिया जाता है। आशा लाग रहे तन श्वासा जीवई कोट बरीस, हम इसी आस में करोड़ों वर्ष तक जीवित रह सकते हैं कि श्री कृष्ण जी हमसे मिलने के लिए जरूर लौट करके आएंगे। तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईश, तुम तो श्री कृष्ण के परम मित्र हो और योग की बातों को जानने वाले हो। सूर हमारे नंदन नंद बिन और नहीं जगदीश। सूरदास जी कहते हैं हमारे तो आराध्य केवल श्री कृष्ण हैं और कोई हमारा अपना नहीं है। अगला पद है, ऊदो जाऊ तुमई हम जाने, श्याम तुमई हाँ कोना पटियो, तुम हो बीच भुलाने। ब्रज नारिन सो जोग कहतो, बात कहत न लजाने। बड़े लोग ना विवेक तुम्हारे, ऐसे भय अयाने। हमसो कहीं लई हम सही के, जिए गुण लेऊ सयाने। कहें अबला के दशा दिगंबर, मष्ट करो पहचाने। हे उद्धव, हम तुम्हारे लिए पहचान गए हैं। श्याम तुम्हें यहाँ कोना पटियो, तुम हो बीच बुलाने। श्री कृष्ण जी ने तुम्हें यहाँ के लिए नहीं भेजा, तुम तो जाने कहाँ से रास्ता भटक करके हमारा मन बुलाने के लिए आ गए हो। ब्रज नारायण सो जोग कहत हो, बात कहत ना लजाने। अरे ब्रज की नारियों से योग की बात करने के लिए कहते हो, तुम्हें इस बात को कहते हुए लज्जा नहीं आती, शर्म नहीं आती?
बड़े लोग ना विवेक तुम्हारे, बड़े होकर के छोटेपन की बात करती हो, ओछी हर बात कह दी आपने। ऐसे भाई आया नहीं, ऐसे अज्ञानी हो गए तुम। हम सो कहीं लई हम सही किए, ये गुण ले सयाने। अरे हमसे इस तरह की बातें कर करके और तुम ज्ञान की बातें हमें समझा रहे हो तो तुम हमें तो बिल्कुल सियाने लग रहे हो, यानी हमसे अपोजिट दूसरी बातें कर रहे हो। कहें अबला के दशा दिगंबर, मष्ट करो पहचाने। हम तो अबला नारियाँ हैं, हमारी दशा देख करके हम पर दया करो, हमें पहचानो। साच कहो तुमको अपनी सो, बूझत बात निदाने। यदि हम तुमसे सच्ची बात पूछते हैं तो सच्ची बात बताने में आप जरा भी संकोच मत करना, निदान करना। सूर श्याम जब ही तुम पठायो, तब ने कहूँ मुस्काने। क्या जब श्याम श्री कृष्ण जी ने तुम्हें यहाँ भेजा था तो क्या वो मुस्काए थे? यानी गोपियाँ कह रही हैं कि जब श्री कृष्ण जी ने रथ में बैठा करके ब्रज के लिए भेजा था तो क्या वो आपको यहाँ भेजते समय मुस्कुराए थे? यदि वो मुस्कुराए थे तो ये समझ लीजिए तुम्हारे साथ धोखा कर दिया है उन्होंने, आपको मूर्ख बना दिया है। तो हम जैसी ब्रज की ग्वालाओं को ज्ञान की बातें सिखाने आए हो, ये भी जानते हैं हमारे बारे में। अगला पद है, निर्गुण कौन देश को वासी। हे उद्धव, तुम जो निर्गुण ब्रह्म की बात कर रहे हो, वह तुम्हारा निर्गुण कौन देश का निवासी है। मधुकर कई समझाए सोदे, बूझत सांस न हासी। यानी हम तुमसे ये बात पूछते हैं तो तुम जो बात बता रहे हो उन बातों को सुन सुन करके हमें तो हंसी आ रही है, हमें उन बातों को सुन सुन कर कर हंसी आ रही है। को है जनक, कौन है जननी, कौन नारी को दासी। उस निर्गुण ब्रह्म का जनक माने पिता कौन है, जननी माने माता कौन है, ये नारी माने स्त्री कौन है, दासी माने सेवा करने वाली कौन है। अर्थात तुम्हारा जो निर्गुण ब्रह्म है उसका पिता कौन है, माता कौन है, उसकी अर्धांगिनी नारी कौन है और उसकी सेवा करने वाली कौन है। कैसे वर्ण वेश है कैसो, उसका वर्ण कैसा है, वेशभूषा कैसी है, किही रस को मैं अभिलाषी, कौन से रस का पान करने वाला है। पाप पुन कियो आपनो, जोरे करोगे गासी। यदि तुम हमसे इन बातों को बतलाने में संकोच करोगे तो तुम्हें हमारी कसम है, सुनत मौन है रहो बाबरो, सूर सबे मत नासी। सूरदास जी कहते हैं, ये इस तरह की ज्ञान भरी बातों को सुन करके उद्धव जी मौन हो जाते हैं और अपने मन में सोचने लगते हैं, अरे ये गोपिकाएँ जिन्हें मैं ज्ञान सिखाने आया था, ये तो मुझसे भी ज़्यादा ज्ञान रखती हैं, अब मैं इनसे क्या बात करूं। अब अगला पद है, सो देव की सो कहियो, हो तो धाय तिहारे सुत की दया करती रहियो। जदप टेप तुम जानत उनकी तब मोहि कही आवे, प्रात होत मेरो लाल लड़े तो माखन रोटी भावे। तेल उपटनो और तातो जल ताई देख भज जाते, जोई जोई मांगत सोई सोई देती, क्रम क्रम करके नहाते। सूर पथिक सुन मोही रैन दिन बड़ो रहत और सोच, मेरो अलग लड़े तो मोहन हैं हैं करत संकोच। हे उद्धव, माता यशोदा उद्धव जी से कहती हैं कि मेरा ये संदेशा देवकी से जाकर कह देना। क्या संदेशा? हो तो धाय तिहारे सुत की, वैसे तो तुम्हारे पुत्र की, पुत्र की मैं धाय हूँ एक तरह से, हाँ रक्षा करने वाली हूँ, लेकिन इस पर कृपा दृष्टि बनाए रखना। जदब टेप तुम जानत उनकी तब मोहि कही आवे, यानी उनकी विशेष बातों को सुनकर मैं उनके बारे में बतला रही हूँ, कभी आपको वे बातें मालूम नहीं हुई हों। प्रात होत मेरो लाल लड़े तो माखन रोटी भावे, प्रातःकाल होते ही मेरे लड़ेते यानी प्यारे कन्हैया को मक्खन रोटी अच्छी लगती है। और जब मैं उनको तेल की मालिश करती थी, गर्म जल से स्नान कराने का प्रयास करती थी, तो ये देख करके वो भग जाते थे। जोई जोई मांगा सोई सोई देती, उस समय स्नान करते समय जो जो चीज़ें वो मांगते थे वो वो चीज़ें मैं, मैं लाकर देती थी। क्रम क्रम करके नहाते, तब वो उन चीज़ों को एक तरफ क्रम से लगा देते थे, तब नहाते थे। सूर पथिक सुन मोई रैन दिन बड़ो रह तो सोच। हे उद्धव रूपी पथिक, ये सुन करके रात दिन मुझे बड़ा संकोच रहता है, सोच रहता है, मेरो अलग लड़े तो मोहन ऐ कर संकोच। कहीं मेरा प्यारा कन्हैया स्नान करते समय इन बातों को मांगने में कहीं संकोच ना करता हो। तो इस तरह से सभी छात्र इस वीडियो को ध्यानपूर्वक समझेंगे, जानेंगे, मनन करेंगे, चिंतन करेंगे और इसमें के जो तीसरा, चौथा, पांचवा पद है उसकी व्याख्या अपने आप करनी है और इसके बाद और जो कार्य है वो पीडीएफ में भेज दिया जाएगा। तो जब तक पूरी वीडियो देखेंगे नहीं, अर्थ समझ में नहीं आएगा। पहले पूरी वीडियो देखें, फिर तीसरे, चौथे और पांचवें पद का अर्थ लिखें। शेष अगली वीडियो में दूसरे विषय के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।